प्यारे बच्चों, आज पढ़ेंगे Class सेवंथ द्वितीय पाठ दुर्बुद्धि विनश्यति, दुष्ट बुद्धि वाला नष्ट होता है। तो सभी बच्चे ध्यान से सुने। अस्ति मगध देशे फुल्लोत्पल नाम सर। मगध देश में फुल्लोत्पल नामक तालाब था। सरा का अर्थ है तालाब। तत्र संकट विकटो हंसो निवसतः। वहाँ संकट और विकट नामक दो हंस रहते थे। कम्बुग्रीव नामकः तयो मित्रम एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। उन दोनों हंसों का कम्बुग्रीव नामक मित्र कछुआ भी वहां पर ही रहता था। अथ एकदा धीवरा तत्र आगच्छन्। तत्पश्चात एक बार मछुआरे लोग वहां आए। कहाँ? उस तालाब के किनारे। वयम स्वा मत्स्य कूर्मादीन मारिष्यामः। वे कहने लगे, हम कल मछलियों और कछुआ आदि को मार डालेंगे। एतत् श्रुत्वा कूर्मा अवदत्। यह सुनकर कछुआ कहने लगा, मित्रे किम युवाभ्याम धीवराणाम वार्ता श्रुता। हे मित्रों, क्या तुम दोनों ने मछुआरों की बात सुन ली है? अधुना किम अहम करोमि, अब मैं क्या करूं? हंसो अवदताम, दोनों हंस कहने लगे, प्रातः यद उचितम तत् कर्तव्यम कूर्मा अवदत्। प्रातः जो उचित होगा वह कर लेंगे। कूर्मा अवदत्, कछुआ कहने लगा, मैवं तद यथा अहम अन्य हृदम गच्छामि तथा कुरुतम। ऐसा उचित नहीं है, जिस प्रकार मैं दूसरे तालाब में पहुंच जाऊं ऐसा उपाय करो। हंसो अवदताम, दोनों हंस कहने लगे, आवाम किम करवाओ, हम क्या करें? कूर्मा अवदत्, कछुआ कहने लगा, अहम युवाभ्याम सह आकाश मार्गेण अन्यत्र गंतुम इच्छामि। मैं तुम दोनों के साथ आकाश मार्ग से दूसरे स्थान पर जाना चाहता हूँ। हंसो अवदताम, दोनों हंस कहने लगे, अत्र कहा उपायः, यहाँ क्या उपाय हो सकता है? कच्छपा वदति, कछुआ कहने लगा, युवाम काष्ठदंडम एक चंचुआ धार्यताम। तुम दोनों एक लकड़ी के टुकड़े को चोंच में पकड़ लेना। अहम काष्ठदंड मध्ये अवलंब्य युवयो पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि। मैं उस डंडे के मध्य भाग को सहारा लेकर तुम दोनों के पंखों के बल से आराम से चला जाऊंगा। हंसो अकथयताम, दोनों हंस कहने लगे, संभवती, यह उपाय संभव है, किंतु अत्र एक अपायो अपि वर्तते, परंतु यह एक खतरा भी है। आवाभ्याम नियमाना त्वम अवलोक्य जना किंचिता वदिष्यामि एव। हमारे द्वारा ले जाते हुए तुम्हें देखकर लोग कुछ कहेंगे ही। यदि त्वमुत्तर दास्या दास्यसि तदा तव मरणम निश्चितम। यदि तुम उत्तर दोगे तो तुम्हारी मृत्यु निश्चित है। अतः त्वम अत्रैव वस, इसलिए तुम यहाँ पर ही रहो। तत्र श्रुत्वा क्रुद्धा कूर्मा अवदत्। यह सुनकर क्रोधित कछुआ कहने लगा, किमहं मूर्खा, क्या मैं मूर्ख हूँ? उत्तरम न दास्यामि, मैं उत्तर नहीं दूंगा। किचिन किचिंदपि न वदिष्यामि, कुछ भी नहीं बोलूंगा। अतः अहम यथा वदामि तथा युवाम कुरुतम, इसलिए जैसा मैंने कहा है उसी प्रकार तुम दोनों करो। एवं काष्ठदंडे लंबमानं कूर्मं पौरः अपश्यन्। इस प्रकार डंडे पर लटकते हुए कछुए को जो वहाँ के ग्वाले थे, जो वहाँ के नागरिक थे, पौरा का अर्थ है ग्वाले या नागरिक, उन्होंने उन हंसों के बीच में कछुए को एक डंडे पे लटकते हुए देखा और वह सब उड़े जा रहे थे। पश्चात अधावन अवदत चा, और वह सब उनके पीछे पीछे दौड़ने लग दौड़ने लगे। अवदत चा और कहने लगे, हहो महादाश्चर्यम, अरे यह महान आश्चर्य है। हंसाभ्याम सह कूर्मो अपि उड्डीयते, दो हंसों के साथ कछुआ भी उड़ रहा है। कश्चित वदति, कोई कहने लगा, यद्ययं कूर्मा कथमपि निपतति तदा अत्रैव पक्त्वा खादिष्यामि। यदि यह कछुआ किसी प्रकार भी नीचे गिर जाता है तो यहाँ पर ही पकाकर उसे खा लूंगा। अपरा अवदत, दूसरा कहने लगा, सरस्तीरे दग्ध्वा खादिष्यामि, तालाब के किनारे जलाकर या पकाकर इसे खा लूंगा। अन्य अकथयत, अन्य कहने लगा, गृहं नीत्वा भक्षयिष्यामि, घर ले जाकर खाऊंगा। तेषां तद्वचनं श्रुत्वा कूर्मा क्रुद्ध जातः, और उनके ऐसे वचन सुनकर कछुए को क्रोध आ गया, गुस्सा आ गया। मित्राभ्याम दत्तं वचनं विस्मृत्या सह अवदत्, और वह मित्र वह मित्र के साथ जो उसने अपने मित्र को जो वचन दिया था वह उस वचन को भूल गया कि मैंने उनको वचन दिया था कि कोई मेरे लिए कुछ भी बोले मैं अपना मुंह नहीं खोलूंगा, और वह भूल गया और कहने लगा, यूयम भस्म खादत, तुम सब राख खाओ। तत्क्षणमेव कूर्मः दंडात भूमौ पतितः, और जैसे ही उसने अपना मुंह खोला वैसे ही वह भूमि पर गिर पड़ा। पौरैः सा मारितः, और जो ग्वाले थे, जो वहाँ के नागरिक थे, उन्होंने उस कछुए को मार दिया। अतएवोक्तम, अतः ठीक ही कहा गया है, सुहृदां हितकामानां वाक्यं यो नाभिनन्दति सा कूर्म इव दुर्बुद्धिः काष्ठाद् भ्रष्टो विनश्यति। जो व्यक्ति मित्रों और भलाई चाहने वालों की बात को नहीं मानता है वह डंडे से गिरे हुए मूर्ख कछुए की तरह नष्ट हो जाता है। तो प्यारे बच्चों, आज हमने अध्ययन किया द्वितीय पाठ और सभी बच्चे इसको पढ़ने का अभ्यास करेंगे।